एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का वीडियो जो देख रहे हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, पिछली बार हमने क्या देखा था, हमने प्राइम फैक्टर निकालना सीखे थे फैक्टर ट्री की मदद से, पिछली एक्सरसाइज में जो पढ़ा था। सो, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे एचसीएफ ढूंढेंगे। एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है, इसको बोलते हैं हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, कि कौन सा ऐसा फैक्टर होगा, कौन सा ऐसा नंबर होगा, सबसे बड़ा वाला नंबर होगा जो किन्हीं दो गिवन नंबर को डिवाइड करता होगा। तो जो मेथड है हमारा, तो मेथड हमारे पास रह रहा है जी Prime Factorisation का। तो Prime Factorisation हमने पीछे थोड़ा सा एक झलक पढ़ा था, तो अभी देखिए हम अभी उससे आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए आपके पास क्वेश्चन नंबर, अ, क्लास फिफ्थ है ये, और एक्सरसाइज है आपकी फाइव ए, और बुक का पेज जो है आपका रहेगा वन फोर्टी सिक्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में लिखा है आपके लिए कि फाइंड द एचसीएफ, तो आपको एचसीएफ ढूंढना है बाय Prime Factorisation मेथड। देखो नीचे एक डिवीजन मेथड है, वो हम नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ Prime Factorisation ही सीखेंगे। तो देखो इसमें जैसे बताया है ए पार्ट थर्टी थ्री एंड फोर्टी फोर, तो देखो इसमें आपको क्या करना है ना, आपको इनके फैक्टर ढूँढने पहले, फैक्टर ढूँढने के बाद देखना कि हाईएस्ट कौन सा है, मतलब सबसे बड़ा वाला कौन है। तो देखो सोल्यूशन करेंगे, और सोल्यूशन करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, अभी हम इसके प्राइम फैक्टर निकाल रहे हैं ना, एक तो होता वो फैक्टर वाला मेथड मल्टीप्लाई से जो निकालते थे हम, ये प्राइम फैक्टर है तो इसको डिवीजन वाले मेथड से निकालते हैं। तो कैसा होगा देखो, यहाँ से ऐसा हो जाएगा, थर्टी थ्री रखेंगे ऐसे और इसको रखते थे हम ऐसे वाला, याद आया ना। तो ऐसे वाला रखना था, और अब हमने इसको प्राइम नंबर के साथ डिवाइड करना था, मतलब टू होता था, थ्री होता था, फाइव होता था, सेवन होता था, इलेवन होता था, थर्टीन होता था, सेवनटीन होता था ना, ऐसे ऐसे करके इन इन नंबर से हमको डिवाइड करना तो चलो जी टू से ट्राई करते हैं कि होगा कि नहीं होगा। तो जब हम टू के साथ डिवाइड करते हैं थर्टी थ्री को तो देखिए टू वन ज़र टू, पीछे कितना बचा? वन, लाया यहाँ से थ्री, नीचे हो गया थर्टीन, टू सिक्स ट्वेल्व, फिर रिमाइंडर बचा ना एक। तो क्या कंप्लीटली डिवाइड हुआ? नहीं हुआ। तो अब हम जब टू से नहीं होता तो फिर हम किस पे चलते हैं? थ्री पे स्विच हो जाते हैं। तो चलो जी थर्टी थ्री को थ्री के टेबल से चेक करते हैं होगा कि नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे थ्री वन जर थ्री, तो अब लाया नीचे और थ्री, तो थ्री वन जर फिर से थ्री, आ गया रिमाइंडर ज़ीरो। यस, थ्री के टेबल में होना। तो बताओ ये वाला थ्री कहाँ पे लिखना है? ये वाला थ्री लिखना हमने इस लाइन के बाहर, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री। और ये वाला इलेवन कहाँ पे लिखना है? ये वाला इलेवन लिखते हैं हम इसके नीचे। चलिए अब फिर से क्या करना होता था? अब फिर से हमें इस इलेवन को डिवाइड करना होता था। तो बताओ जी टू के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, फाइव के टेबल में आता है, सेवन के टेबल में आता है, ये सीधा इलेवन के टेबल में ही आएगा। तो इलेवन वन ज़र इलेवन। तो देखो जी थर्टी थ्री के फैक्टर नीचे वन आ गया ना। ओके, तो अब देखो हम इसको ऐसे लिखेंगे कि थर्टी थ्री जो है वो किसके किसके बराबर आया? वो आया three multiply eleven, three multiply eleven और वन हम इसमें नीचे नहीं लिखते हैं। अब हम करते हैं फोर के, तो फोर सॉरी फोर्टी फोर के अब करने हमको, थर्टी थ्री के हो गए, अब करते हैं फोर्टी फोर के। तो रखो जी फोर्टी फोर को ऐसे और यहाँ से करो जी टू के साथ। तो देखो ये टू के साथ डिवाइड होगा, क्यों होगा डिवाइड? क्योंकि इसके एंड में फोर है। तो कितने से होगा? तो यहाँ से करते हैं हम फोर्टी फोर के साथ इसको, तो टू टू ज़र फोर, पीछे बचा फोर, टू टू ज़र फोर, आया ना ज़ीरो। तो ये वाला टू आएगा इधर और ये वाला ट्वेंटी टू आ जाएगा इसके नीचे। अभी इस ट्वेंटी टू को फिर से डिवाइड करना है, तो देखो इसके एंड में भी टू है ना, तो ये भी टू से डिवाइड होगा। तो ट्वेंटी टू को जब हम टू से करते थे तो टू वन ज़र टू, पीछे बचा कुछ भी नहीं, लाया ये वाला टू, टू वन ज़र टू, फिर भी आ गया रिमाइंडर ज़ीरो। तो ये वाला टू मैंने लिख दिया इधर और ये वाला इलेवन लिखता हूँ मैं यहाँ पे। अब फिर से इलेवन आ गया ना, तो आपको पता है इलेवन किसी भी टेबल से डिवाइड नहीं होता, ये सिर्फ इलेवन के टेबल में ही आएगा। तो इलेवन वन ज़र इलेवन। तो देखो यहाँ पे लिखेंगे कि फोर्टी फोर जो है वो किसके बराबर बना, वो बना two multiply two multiply eleven. Okay जी, तो देखो थर्टी थ्री बन गया थ्री मल्टीप्लाई इलेवन और फोर्टी फोर बन गया two multiply two multiply eleven. अब हमें यहाँ पे लिखना है एच सी एफ।
तो एच सी एफ़ क्या होगा जी? देखो कॉमन फैक्टर तो कॉमन मतलब दोनों के अंदर होना चाहिए। तो दोनों के अंदर क्या है? देखो, इसमें भी इलेवन है और इसमें भी इलेवन है। दोनों में है ना? तो बस यही आपका इलेवन हो जाएगा आंसर। तो बताइए, समझ में बात आई? चलिए अब नेक्स्ट करते हैं। तो देखिए बी पार्ट मैंने यहाँ पे लिख लिया है आपके लिए। तो अब इस बी पार्ट में क्या है हमको 84 एंड 144 का चेक करना कि किसके टेबल में जाएगा। तो देखो किस किस नंबर से करना तो वो वाले नंबर मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं आपके लिए। चलिए तो सोल्यूशन करते हैं। और 84 है ना तो करो जी 84 के फैक्टर्स ऐसे वाला करके। देखो इसके एंड में फोर है तो मतलब ये टू से जाता होगा। तो करो जिसको डिवाइड तो इसको डिवाइड करेंगे हम। तो टू के टेबल से 84 को करते हैं, टू फोर ज़र एट, पीछे कुछ भी नहीं आया, फोर, टू फोर ज़र फोर, टू टू ज़र फोर। तो देखो ये वाला टू आ जाएगा इधर पे और ये वाला फोर्टी टू आ जाएगा यहाँ पे, हो गया। चलिए अब इस फोर्टी टू को फिर से डिवाइड करना है, तो इसके एंड में भी टू है, तो करो जी टू के टेबल से फोर्टी टू को, टू टू ज़र फोर, पीछे कुछ भी नहीं आया, टू नीचे, टू वन ज़र टू, आ गया रिमाइंडर ज़ीरो। तो ये वाला टू लिखेंगे हम यहाँ पे और ये वाला ट्वेंटी वन लिखेंगे हम इधर पे। अब देखो इस ट्वेंटी वन को करना है तो टू के टेबल में तो ट्वेंटी वन नहीं आता क्योंकि लास्ट में वन है ना, तो टू के टेबल में नहीं आता ये। तो चलो थ्री का टेबल में ट्राई करते हैं, तो पढ़ो जी थ्री का टेबल, तो थ्री सेवन से ट्वेंटी वन। अब सेवन किसके टेबल में आता है? देखो यहाँ पे सेवन एक प्राइम नंबर है, तो फिर यहाँ पे करेंगे सेवन को, तो सेवन वन जर सेवन। तो बताओ जी एटी फोर किसके बराबर हो गया? एटी फोर हो गया two multiply two multiply three multiply seven. अब करते हैं वन फोर्टी फोर को, तो देखिए जिसके एंड में भी टू है तो फोर है, तो मतलब ये टू से होता होगा। तो करो जिसको वन फोर्टी फोर को टू के टेबल से, सॉरी ऐसे वाला नहीं, ऐसे वाला डिवाइड बनाएँगे अभी। तो टू सेवन से फोर्टीन, पीछे कुछ भी नहीं आया, फोर नीचे, टू टू जर फोर।
तो ये वाला टू यहाँ पे और ये वाला सेवेंटी टू आ जाएगा इधर। अब फिर से इस सेवेंटी टू को डिवाइड करना तो देखो टू के टेबल में जाएगा। थ्री टू जर सिक्स बचेगा वन, आगे ट्वेल्व तो टू सिक्स जर ट्वेल्व। फिर इसके लास्ट में सिक्स है तो ये फिर टू से जाएगा, देखो यहाँ से। टू वन जर टू, बचा कितना सिक्सटीन तो टू एट से सिक्सटीन। अभी फिर जाएगा ये टू के टेबल में, टू नाइन जर एटीन। अब टू के टेबल में नाइन नहीं आता तो थ्री के टेबल में आता है, थ्री थ्री जर नाइन और फिर थ्री वन जर थ्री। तो बोलो जी वन फोर्टी फोर जो है वो किसके बराबर बना? वो बना two multiply two multiply two, एक बार और टू, फिर नाइन, सॉरी थ्री और थ्री, थ्री एंड थ्री। देखो 84 हो गया यहाँ पे, 144 हो गया यहाँ पे। अब हमको लिखना है एच सी एफ। तो देखो जी एच सी एफ मतलब इन दोनों के अंदर जो कॉमन होगा, तो क्या क्या कॉमन है? देखो एक टू यहाँ पे है तो वही वाला टू इसके अंदर भी है तो लिख लो टू, और है, हाँ और वाला टू भी है तो इसको यहाँ पे लिखो बीच में मल्टीप्लाई। तो देखो ये वाला टू भी आ जाएगा और ये वाला टू भी आ जाएगा, जो दोनों के अंदर होगा हमें बस वही लिखना है, ठीक। अभी यहाँ पे तो टू हा, टू था लेकिन यहाँ पे खत्म हो गया ना टू, तो अब हम ये वाले दो टू जो हैं इनको नहीं लिखेंगे। अभी देखो इसमें एक थ्री है और इसमें भी थ्री है, तो ये वाला थ्री भी हमने ले लिया। अब इसमें सेवन बचा लेकिन इसके अंदर सेवन नहीं है, इसमें एक और थ्री था लेकिन इसमें अब थ्री नहीं है, इसमें दो टू अभी थे लेकिन इसमें भी नहीं है ना, तो जो दोनों के अंदर होगा हमें बस वही वही वाला लिखना जो दोनों में कॉमन होगा। तो देखो जी करो अब इसको मल्टीप्लाई, टू टू जर फोर, फोर थ्री जर ट्वेल्व, तो इस वाले का आंसर रहेगा ट्वेल्व। मतलब ये ट्वेल्व जो होगा ना, तो इस ट्वेल्व के टेबल में एटी फोर भी आएगा और इसी ट्वेल्व के टेबल में वन फोर्टी फोर भी आएगा। ट्वेल्व से बड़ा कोई भी ऐसा नंबर नहीं होगा जिसमें ये दोनों आते होंगे, ठीक है। ट्वेल्व के बाद थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, ट्वेंटी, कुछ भी, कोई भी ऐसा टेबल नहीं है जिसमें ये दोनों के दोनों आते। तो आई होप आपको इतनी सी समझ आ गई होगी। अब चलिए एक और कर लेते हैं और फिर उसके बाद मैंने पीडीएफ जो भेजी है उस पर आप प्रैक्टिस करेंगे। तो देखिए अभी मैंने तीन वाला लिया है ना, तो देखो इसका सोल्यूशन हम कैसे करेंगे। सेम है जैसे हमने टू नंबर्स को किया ना, वैसे हमने थ्री वाले को भी करना है। सबसे पहले तो हमें सिक्सटी को करना है। तो देखो इसके एंड में जीरो है तो ये टू के टेबल में आता है, थ्री टू जर सिक्स, जीरो का जीरो। अब इसके एंड में फिर से जीरो है तो ये फिर टू से जाएगा, टू वन जर टू, एक बचा यहाँ से क्योंकि टू आया तो वन बचा टेन हो गया तो टू फाइव जर फिफ्टीन। अब टू के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता तो थ्री में आता है, थ्री फाइव जर फिफ्टीन और फाइव वन जर फाइव। तो सिक्सटी किसके बराबर बना जी, सिक्सटी बन गया two multiply two multiply three multiply five.
ओके, अब चलते हैं हम फिफ्टी फोर पे। तो निकालो जी फिफ्टी फोर के फिर। देखो टू के टेबल से आएगा, ये भी आएगा, इसके एंड में फोर है। टू टू ज़र फोर, टू सेवन ज़र फोर्टीन, बस ट्वेंटी सेवन टू में नहीं आता अब, तो थ्री में आता है। थ्री नाइन से ट्वेंटी सेवन, फिर करो यहाँ से थ्री थ्री ज़र नाइन, और फिर हो जाएगा थ्री वन ज़र थ्री। तो फिफ्टी फोर किसके बराबर बना, ये बना two multiply three into three into three. अब आएगा जी फोर्टी एट का नंबर, तो देखो फोर्टी एट को करो जी फिर से टू का टेबल यहाँ से टू टू ज़र फोर, टू फोर ज़र एट, फिर टू से टू वन ज़र टू, टू टू ज़र फोर, फिर टू से सिक्स टू ज़र ट्वेल्व, फिर टू से टू थ्री ज़र सिक्स, और फिर थ्री से थ्री वन ज़र थ्री। तो जो फोर्टी एट था हमारे पास वो बन गया two multiply two multiply two multiply two, चार बार टू है ना, एंड एक बार मल्टीप्लाई थ्री। अब देखिए इसका हमको एच सी एफ लिखना है। तो जब एच सी एफ लिखेंगे तो कैसे कैसे लिखेंगे भाई, देखो मैंने आपको अभी बताया कि जो तीनों के अंदर होगा, तो एक टू इसमें है, एक टू इसमें भी है और एक टू इसमें भी है, एक एक सब में है ना, तो लिख लिया मैंने टू। उसके बाद देखो यहां पे भी और टू है, इसमें नहीं है, इसमें भी है, तो क्या लिखेंगे, नहीं लिखेंगे क्योंकि तीनों में होना चाहिए। तो एक ही टू जो है वो तीनों में है। फिर उसके बाद हम देखते हैं यहां से देखो इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है और इसमें भी थ्री है, तीनों में है ना थ्री, एक एक, एक एक थ्री भी है सब में, तो इसमें भी हो गया जी थ्री। तो बस बाकी और कुछ नहीं। अभी देखो इसमें और दो थ्री थे लेकिन इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें फाइव है लेकिन यहाँ पे कहीं नहीं है, इसमें तीन बार टू है लेकिन इसमें एक ही बार है, तो हम ज़्यादा बार नहीं लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्स इसका आंसर। मतलब सिक्स ही एक ऐसा टेबल होगा जिसमें सिक्सटी भी आएगा, फिफ्टी फोर भी आएगा और फोर्टी एट भी आएगा। बाकी ऐसा कोई भी नंबर नहीं होगा जिसमें ये तीनों के तीनों एक ही टेबल में आ जाएंगे, तो वो सिर्फ और सिर्फ सिक्स के ही टेबल में आते हैं। तो अगर कहीं पे भी आपको और समझ नहीं आई है तो आप मेरे को कॉल कर सकते हैं या फिर कमेंट करके भी आप बता सकते हैं। Thank you.